नमस्कार मैं एन चंद्रा मुझे बहुत खुशी है कि अचिवर्स जंक्षन मेरे फेवरेट लेखक कमलेश पांडे जी की कहानी कहने जा रहा है कमलेश जी ने अपने प्रतिभाशाली लेखन से हिंदी फिल्म इंडस्ट्री पे एक अमिल्प छाप छूड़ी है कोई भी निर्देशक अपने प्रतिभाशाली लेखों को कभी भी छोड़ना नहीं चाहते वैसे कमलेश पांडे जी मेरे साथ प्रोफेशनली बहुत सही वक्त पे जूड़े करे थे क्योंकि मैं अपनी जिंदगी की पहली बड़ी फिल्म बनाने जा रहा था बड़े बजट की बड़े स्टारों वाली तो उस अब मुझे एक बहुत सशक्त प्राइटर की जुरूती जो मेरे सशक्त काहनी को अच्छी तरह से शब्दों में गूंद दे और लोगों के सामने रखे और यकीन मानिये कमलेश जी ने वह बात बहुत इतनी अच्छी तरिक से उन्होंने फिल्म को लिखा कि उन्होंने ये साबित कर दिया कि वो कितने प्रतिवाशाली लेखक हैं उसके तीन सबूत मैं आपको दे सकता हूँ सबस्टर पहला सबूती है कि फिल्म तो ब्लागबस्टर हुई हुई लेकिन उसके सारे डायलोग जो है वो इतने पाप्लियर हो गए कि आज भी हिंदूस्तान के कौनेटन में बच्चे उसको बोलते हैं दूसरा सबूती है कि कमलेश पांडे जी को अपनी पहली फिल्म के लिए फिल्म फेर का बेज डायलोग रैटर का आवार्ड मिला और तीशरा सबूती है कि उसके बाद मैंने जितनी फिल्में बनाई चाहे अपने प्रोडक्शन के लिए या बाहर हर फिल्म में एक चीज विल्कुल कायम थी कमलेश पाड़े जी आज डायलोग राइटर बारा साल तक हम लोग ने जितनी फिल्म और नहीं और साथ में बनाई क्योंकि मैं किसी भी फिल्म की कलपना कमलेश जी के बगए कमलेश जी के शब्दों के बगए कर ही ने सकता हूँ अचीवर्ज के रुप में सही व्यक्ति का चैन करने के लिए मैं अचीवर्ज जंक्शन और उसके निदेशक मनोज भाउग जिको धन्यवाद देता हूँ